प्यार से बोलिए। सत्संगत अभी बहुत सुंदर आवाज़ हमारे कानों में पड़ रही थी कि जिन्होंने अपने सतगुरु को रिझाया वो भव सागर से पार हो गए। गुरसिख के ऊपर सतगुरु की कृपा होती है तभी सुमति प्राप्त होती है और ये हरि का रंग हम सब पर चढ़ पाता है। छत्रपति घरान छत्रपति शिवाजी के टाइम की बात याद आ रही है। छत्रपति शिवाजी समर्थ गुरु रामदास जी के शिष्य थे। तो किसी ने बताया कि गुरु महाराज के पाँव में नासूर है और हिकमत ने ये बताया है कि वो ला इलाज है। छत्रपति शिवाजी गुरु महाराज समर्थ गुरु रामदास जी के चरणों में पहुंचे, हाल चाल पूछा तो गुरु महाराज ने बताया कि बेटा ला इलाज है और मैं भी आपके दर्शन करना चाह रहा था, नासूर बन गया है। छत्रपति शिवाजी ने पूछा इसका कोई इलाज है, किसी तरह से इसका इलाज हो सकता है? कहते हाँ हो सकता है, इस नासूर को अगर कोई चूस लेगा तो मैं बच जाऊंगा पर वो मर जाएगा। छत्रपति शिवाजी ने कहा खोलो पट्टी, मैं चूसूंगा इस नासूर को। कहते अरे तेरे बगैर इस मुल्क का क्या होगा, इस देश का क्या होगा, इस राज्य का क्या होगा। छत्रपति शिवाजी ने आगे से जवाब दिया, अगर शिवाजी मर गया तो कुछ नहीं होगा, अगर समर्थ गुरु रामदास जी को कुछ हो गया तो इतना अनर्थ हो जाएगा। एक समर्थ गुरु रामदास जी सैकड़ों शिवाजी को पैदा कर सकते हैं, सैकड़ों शिवाजी मिलकर के एक समर्थ गुरु रामदास बना नहीं सकते। पट्टी खोली गई, देखा तो कोई नासूर नहीं था, केवल एक पका हुआ आम बांधा हुआ था। और गुरसिख ने साबित किया कि हे सतगुरु, मुझे तेरी आवश्यकता है, तेरे बगैर मेरा कोई अस्तित्व नहीं है। मोहम्मदन हिस्ट्री के अंदर एक अब्दुल समद का जिक्र आता है, जो दुनिया का बहुत भयानक बदशक्ल इंसान था।
मोहल्ले के, गली के, शहर के लोग उसकी शक्ल को देखकर डर जाया करते थे। वो एक चद्दर से अपने मुंह को हमेशा ढक करके रखता था, मायूस था। किसी ने पूछा, अब्दुल समद तू इतना मायूस क्यों है? कहने लगा, मेरी माँ के अलावा कोई मुझसे प्यार नहीं करता है, लोग मेरी शक्ल को देखकर डर जाते हैं, मैं अपने चेहरे को एक चद्दर से ढक करके रखता हूं। कहते कोई तुझसे प्यार नहीं करता? कहते नहीं। कहते फिर मोहम्मद साहब के पास जा, मोहम्मद साहब वक्त का पैगंबर है, जा तुझे पूरा प्यार मिलेगा। मदीना गए अब्दुल समद और वहां जाकर के मोहम्मद साहब की पनाह में बैठ गए, सेवादार बन गए। मोहम्मद साहब का बहुत प्यार मिला, सेवादार बन गए, रात दिन सेवा करते रहे। एक दिन ऐसी अब्दुल समद अपने ख्याल में बैठे हुए थे, हजूर मोहम्मद साहब उधर से गुजरे। कहते समद किस सोच में बैठा हुआ है? तो कहने लगा कोई खास बात नहीं। कहते कुछ तो सोच रहा था। कहते मैं सोच रहा था कि मैं इतना बदशक्ल इंसान हूं, मेरी शादी नहीं होगी, कोई लड़की मुझसे शादी नहीं करना चाहेगी, कोई बाप मेरे साथ अपनी लड़की की शादी नहीं करना चाहेगा। कहते अच्छा। एक दो दिन के बाद उसको कहा गया, जा फलां शहर जा, वहां एक बहुत रईस आदमी है, मेरा मुरीद है, उसके पास जाकर के कहना कि मुझे मोहम्मद साहब ने भेजा है और मैं तुम्हारी लड़की से शादी करने के लिए उसका हाथ मांगने के लिए आया हूं। जब उसके उस रईस के पास पहुंचे और उनको ये बात कही कि मैं आपकी लड़की का हाथ मांगने के लिए आया हूं, अपने लिए मुझे मोहम्मद साहब ने भेजा है। लड़की का बाप आग बबूले हो गया, तेरी हिम्मत कैसे हुई, चांद जैसी लड़की को मैं तुझ जैसे बदशक्ल इंसान से शादी कर दूंगा, तूने सोचा कैसे? शोर मचा। लड़की ने उस शोर को सुना और करीब आकर कहने लगी, अब्बा किससे झगड़ा हो रहा है, बात क्या है? कहने लगे ये नालायक तेरा हाथ मांगने के लिए आया है, चांद जैसी लड़की के साथ इस बदशक्ल की शादी कैसे कर दूं? कहती अब्बा जान ये सुनो, ये कह क्या रहा है? ये कह रहा है मुझे मोहम्मद साहब ने भेजा है, हजूर ने भेजा है, मैं शादी इसी से करूंगी। तो गुरसिख गुरु के चरणों में जब लग जाता है, गुरु पर विश्वास करता है, यकीन करता है, जीवन में साध संगत किसी प्रकार की कोई कमियां रहा नहीं करती हैं। वक्त का पैगंबर जब संसार में आता है, दीन दुखी परेशान इंसान जिनको कोई जगह नहीं मिलती है, उनको भी अपने गले से लगाता है। कृपा करो हम कदर कर पाए कि इसने हमें गले से लगाया है। अभी एक महात्मा से मैंने पूछा आपका नंबर है, कहते नहीं आज तो मैंने तबला वगैरह ही बजाना है। मैं क्या बड़ा मुबारक है, अगर गला और कला है गुरु के लिए है तो मुबारक है, तभी इसकी कीमत पड़ जाया करती है। अंत में दास पुरी साहब की एक बात सुनाना चाहेगा, जो संतोख सरोवर पर बहुत बहुत समय पहले उन्होंने अपने श्री मुख से कही थी। कहने लगे महात्माओं, इसने की कृपा से हम दरी पर बैठते हैं, इसकी कृपा से इसकी बात हमें समझ में आती है, नहीं तो कई बार गफलत में पड़ जाते हैं। अरे आज के समागम में अगर मेरा भाषण नहीं होता तो क्या होता, अरे आज मेरी कविता ना होती तो क्या होता, रंग ही नहीं जमना था। माइक वाला कहता रहने दो, मैं माइक ही नहीं लगाता तो क्या होता। ढोलक बाजे वाला कहता अगर हम ही उसका साथ ना देते तो तुम्हारा क्या होता। आगे से उन्होंने बात बताई, सोचने की जरूरत नहीं कि अगर हम दरियां नहीं बिछाते तो क्या होता, अगर मेरा गीत नहीं होता तो क्या होता, मेरी गजल नहीं होती तो क्या होता, मेरा भाषण नहीं होता तो क्या होता। अरे सोचने की जरूरत है, इसने अगर अपने चरणों में ना बिठाया होता तो हमारा क्या होता। प्यार से बोलिए।